24 फरवरी की सुबह यूक्रेन के लिए तबाही की शुरुआत भर थी, जब रूस ने ताबड़तोड़ हमलों की शुरुआत की थी। ये जंग अभी तक खत्म नहीं हुई है, तबाही का दौर जारी है। जंग में रूसी सेना ने यूक्रेन के तमाम सरकारी इमारतें, स्कूल, अस्पताल और शहर खंडहर में तब्दील कर दिए हैं। दोनों देशों के बीच जंग का आज सोलहवां दिन है, लेकिन फिर भी युद्ध थमने का नाम नहीं ले रहा है। आलम यह है कि यूक्रेन की राजधानी कीव पर रूसी राष्ट्रपति पुतिन की टेढ़ी नज़र बनी हुई है। रूसी सेना अब कीव को दो तरफ से घेर रही है। साथ ही राजधानी कीव पर टैंक, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों से हमले भी तेज कर दिए हैं। उत्तर में इरपिन और पूर्व में ब्रोवरी पर रूसी सेना लगातार हमले कर रही है। दो तरफा हमलों से यूक्रेन पूरी तरह से थर्रा गया है। रूसी सेना अब कीव पर कब्जे के लिए तेजी से बढ़ रही है। बता दें कि रूस ने यूक्रेन पर चढ़ाई के लिए क्रीमिया के रास्ते को भी विकल्प के तौर पर इस्तेमाल करने का प्लान बनाया है। लेकिन वहीं इस जंग के बीच यूक्रेन की तरफ से रूसी सेना के बड़े अधिकारियों को मारने का दावा किया गया है। कहा गया है कि रूसी फोर्स हेडक्वार्टर के डिप्टी चीफ मेजर को मार गिराया गया है। वो regiment chief of the staff भी थे। उन पर युद्ध के दौरान कई अहम जिम्मेदारियां थीं, जिसमें तोपों के लिए सैनिकों का परीक्षण भी शामिल था। बता दें कि युद्ध के 16 दिनों में तीसरे बड़े रूसी अफसर की मौत हुई है। इससे पहले रूसी सेना के दो मेजर जनरल को यूक्रेन मार गिराया था। कहा गया है कि अब तक रूस के 12,000 से ज़्यादा जवानों को मार गिराया गया है। वहीं सत्तावन प्लेन, तीन सौ तिरपन टैंक, तिरासी हेलीकॉप्टर को भी नष्ट करने का दावा किया गया है। इसके अलावा 125 तोप, ग्यारह सौ पैंसठ सैन्य वाहनों को भी क्षतिग्रस्त करने की बात कही गई है। Desk report, DK news.